सब्सक्राइब कीजिए मेरे Hindi Technical Hub को और इस बेल आइकन को दबाना ना भूलें ताकि मैं जो भी नई वीडियो डालूं वो सबसे पहले पहुंचे आपके पास।
हेलो फ्रेंड्स, आज फिर एक वीडियो लेकर आया हूं आपके लिए अपने YouTube channel Hindi technical hub पर। और ये वीडियो विशेष तौर से दोस्तों उन लोगों के लिए जो प्रोग्रामिंग सीख रहे हैं या डिप्लोमा कर रहे हैं, इंजीनियरिंग कर रहे हैं, उनके लिए ड्राइंग में क्या विशेष चीज़ होती है जिसको देखकर अपन प्रोसेस सेलेक्ट करते हैं एक्यूरेसी के साथ, उसी चीज़ को मैं बता रहा हूँ दोस्तों। ये जो सिंबल है, ये सिंबल ये है डबल का सिंबल है दोस्तों। डबल मीन्स रेफरेंस होता है प्रोसेस का। उस प्रोसेस जो रेफरेंस है प्रोसेस उसी के हिसाब से चलता है। According to dowel reference and दिए गए जो डेटम्स है, डेटम्स ड्राइंग में होते हैं उसी तरह से डेटम से अपन लेके चलते हैं। अब तीन होल, ये तीन डेटम्स दे रखे हैं इसके, थ्री होल से डावल के। जब भी अपन ये पीस बनाएंगे तो ये डावलों का एक्यूरेसी विशेष रूप से ध्यान देना है। और ये दो डावल जो सेंटर से दे रखी है, इन डावल के रेस्पेक्ट में ही कंपोनेंट फिट होता है किसी भी मैटिंग पार्ट पे। मेरे पास ये ड्राइंग है और ये ड्राइंग कस्टमर की ड्राइंग है दोस्तों। इसका जो फिटमेंट बेसिकली मैं बताऊंगा आपको फिटमेंट की एक्यूरेसी के रिगार्डिंग, फिटमेंट की एक्यूरेसी कैसे मेंटेन करती है जब अपन मशीनिंग करते हैं, चाहे टर्निंग हो चाहे वीएमसी हो। तो ये फिटमेंट के 3 पॉइंट दे रखे, 5 पॉइंट और 5 पॉइंट दे रखे हैं, 1 2 3 4 5। ये दोस्तों डावल है, डावल 8 mm की है, 0.015 की जो टॉलरेंस है, 15 माइक्रोन में टॉलरेंस इसकी होल की डायमीटर की। ये डायमीटर का सिंबल 8 mm डावल है, प्लस 0.015 की एक्यूरेसी के साथ है। 3 डबल्स होल दे रखे हैं एज शोन PCD 264 और पोजीशनिंग एक्यूरेसी 0.2 है। ये विद रिस्पेक्ट टू सेंटर है, इस सेंटर बोर से, और सेंटर बोर की जो एक्यूरेसी है यहाँ पे इस एक्यूरेसी एक्यूरेट बोर है दोस्तों, ये 27-28 mm का बोर है, माइनस में 17, माइनस 11 माइक्रोन से लेके माइनस 26 माइक्रोन तक दे रखा है, 24 माइक्रोन तक। तो इसी एक्यूरेसी के साथ यहीं से ही फिटमेंट होता है, जो भी फिट होगा ये डावल जो भी मैटिंग पार्ट है उसमें ये डावल फिट होगी।
इन टाइप में, और ये रेफरेंस ये जो भी पार्ट है उन तीनों डबलों में फिट होके और ये दो सेंटर के फिट होके तब ये पार्ट लगेगा बिल्कुल एक्यूरेसी के साथ। तो इनकी पोजीशन एक्यूरेसी दोस्तों 0.2 में दे रखी है with respect to centre. Centre means ये बोर का सेंटर है, ये 28 mm का बोर है, इस बोर के रेस्पेक्ट में ही अपना ये एक्यूरेसी मेंटेन कर रखी है। अब दोस्तों इसमें मैं जो आपको समझाना चाह रहा हूँ वो है कि पोजीशनिंग एक्यूरेसी के साथ साथ इसके Run out है, परपेंडिकुलरिटी है। ये परपेंडिकुलरिटी दोस्तों 0.05 विद रिस्पेक्ट टू ए, ये अपना वही बोर है और इस फेस का जो परपेंडिकुलरिटी है वो 0.05 के अंदर अंदर होना चाहिए, तभी अपना कंपोनेंट एक्यूरेट कहलाएगा। और ये RA value है, 1.6 की RA value है। जो फिनिशिंग की वैल्यू होती है 1.6, वो अपन CNC में मेंटेन कर सकते हैं और इसी के लिए ही अपन फीड RPM पे फोकस करते हैं। तो RA value 1.6 बहुत एक्यूरेट है और इसी एक्यूरेसी के साथ अपना कंपोनेंट बनना चाहिए। 1.6, 3.2 और भी 6.3 एक्यूरेसी आती है इसमें RA value में। तो इसी के अकॉर्डिंग अपन कंपोनेंट को बना के चलेंगे। और इधर देखो दोस्तों परपेंडिकुलरिटी यहाँ इस फेस पे भी दे रखी है, अंदर वाले फेस पे, ये वाले फेस पे, तो इस फेस पे भी परपेंडिकुलरिटी 0.05 चाहिए विद रिस्पेक्ट टू ए। और दोस्तों ये डेटम एक दे रखा है बी, इस बी के रेस्पेक्ट में भी इसमें एक्यूरेसी दोस्तों मैं आपको दिखा रहा हूँ। यहाँ पे ये होल्स हैं, M8 के होल है, 6 प्लसेस है और पोजीशन एक्यूरेसी 0.15 ए और बी के रेस्पेक्ट में। तो ए तो अपना सेंटर हो गया फेस, एक फेस के रेस्पेक्ट में, तो ये 0.15 होगा तभी अपने बिल्कुल सेंटर पोजीशन में आएगी। जो पोजीशन एक्यूरेसी दोस्तों और अपन लीनियर में चेक करेंगे तो अपने कोऑर्डिनेट दी गई पोजीशनिंग एक्यूरेसी का 1/3 के आसपास अपना वैल्यू आनी चाहिए लीनियर पैरामीटर में, तभी अपना ये पोजीशन एक्यूरेसी मेंटेन होगी। इसी के साथ दोस्तों ये देखो और चीज आपको बताता हूँ, फंक्शनल चीज का जो फंक्शनल है वो F दिखा रखा है, डॉट डिनोट कर रखा है F functional. तो ये चीज फंक्शनल है दोस्तों, फंक्शनिंग में काम आएगी। जब ये अपन फिटमेंट करेंगे तो ये फंक्शनली एक्यूरेसी जिसको मेंटेन करना बहुत आवश्यक है।
अदरवाइज अपना पार्ट रिजेक्ट हो जाएगा। तो दोस्तों यहाँ पे मैंने पीसीडी के ऊपर भी एक वीडियो बनाया था, तो ये पीसीडी दे रखी है, पीसीडी 52 की पीसीडी पे ये होल है डाया 13 के 4 होल्स, और 90 डिग्री पे इक्वल एंगल पे है सारे। ये अगर मैं M8 के देखूं तो M8 के भी अपने इक्वल स्पेस नहीं है, अलग अलग पोजीशन पे है और अलग अलग पोजीशन पे ही अपन को ये दिखाना है। इक्वल स्पेस होगा तो यहाँ पे लिख देता वो इक्वल स्पेस्ड, बट यहाँ पे एस सोन दिखाया है, जैसे कि ड्राइंग में दिखाया गया है उसी एंगलों पे अपन को ये बना के देना है। अब मैं बात करता हूँ टर्निंग पे क्या क्या एक्यूरेसी मेंटेन करनी है। ये टर्निंग की एक्यूरेसी के लिए दोस्तों यहाँ पे जो फंक्शनली वहाँ उसका मार्क कर रखा है एफ एफ इस तरह से, तो एफ एक्यूरेसी मेंटेन करनी है फंक्शनल, और यहाँ फंक्शनल में फिटमेंट होता है कंपोनेंट का, और उसी एक्यूरेसी के साथ ही अपना पार्ट ओके होगा। अब यहाँ पे दोस्तों ये देखो, अब 9.5 का E8 के बारे में भी टॉलरेंस ग्रेड है, ये टॉलरेंस एक्यूरेसी है, जिसमें E8 में क्या टॉलरेंस बनती है +0.047 और +0.25, और यहाँ पोजीशन एक्यूरेसी दे रखी है 13 माइक्रोन में विद रिस्पेक्ट टू ए। बहुत हाईली एक्यूरेट है कंपोनेंट, इसको मेंटेन करना बहुत मुश्किल होता है, लेकिन एक्यूरेसी तो एक्यूरेसी है, उसको मेंटेन करना ही है। अभी अपना CMM वगैरह पे जब चेक करते हैं, CMM है या 2D measuring machine है, हाइट गेज है, CMM पे पीस चेक करने वाला चीज़ है 13 माइक्रोन, ऐसे हाइट गेज से नहीं चेक हो पाएगा, या 2D measuring machine अपने पास होनी चाहिए इस एक्यूरेसी को चेक करने के लिए। आपको डायमीटर पे एक्यूरेसी दोस्तों लड़के पूछते हैं सर ये प्लस माइनस क्या है। प्लस माइनस वह टॉलरेंस होती है जो बेस जो वैल्यू है उसको पर कितना फ्लक्चुएट हो सकता है साइज, +0.5 -0.5, तो ये 0.5 में टॉलरेंस है प्लस माइनस। इसी तरह से यहाँ 9.5 का डायमीटर पे दे रखा है +47 माइक्रोन और +25 माइक्रोन, तो दोनों दोस्तों अलग अलग है, प्लस प्लस है, माइनस में नहीं है इसमें। जैसे अपन को ड्राइंग में दे रखा है वैसे ही चलना पड़ेगा। ये 70 का डायमीटर है, 70 H8 का है, +0.46 इसकी टॉलरेंस है, तो ये भी एक्यूरेट है और बोरगेज से ही चेक हो पाएगा, ये बोरगेज के अलावा नहीं चेक हो पाएगा किसी और से। RA value जहाँ जहाँ अपन को मशीनिंग करनी है दोस्तों, मशीनिंग करनी है वहाँ पे अपन को RA value define कर रखी है ड्राइंग के अंदर। ये RA 3.2 है, 3.2 यहाँ पे भी है, और ये 1.6 है। जहाँ अच्छी फिनिशिंग चाहिए वह 1.6 दे रखा है, और जहाँ उससे थोड़ा सा कम फिनिशिंग चाहिए वो दे रखी है 3.2। तो ये RA value finishing की एवरेज वैल्यू होती है, जहाँ रूट और वैल्यू बनती है उसका रूट मीन स्क्वायर होता है RA value. तो RA value RA, RZ, RY तीन फॉर्म में होता है। तो अपन RA check करते हैं या RZ check करते हैं, दो ही प्रकार से चेक करते हैं। तो RZ भी किसी किसी ड्राइंग में आती है, लेकिन यहाँ पे RA है ही, RA 99% ड्राइंगों में RA value होती है। दोस्तों यहाँ दे रखा है run out, run out 0.1 with respect to A। तो ये सिंगल Run out है, अगर डबल एरो आता तो यहाँ पे TIR होता, जो double arrow total run out, total internal run out. तो ये टोटल नहीं है, सिंगल Run out है, तो 0.1 होना चाहिए with respect to A, A means bore. 0.1 के अंदर अंदर अपना Run out मेंटेन होना चाहिए, फिनिशिंग में मेंटेन होना चाहिए, और जो डायमीटर्स दे रखे हैं एक्यूरेसी, पोजीशन एक्यूरेसी, वो सारे अपने टॉलरेंस के अंदर होने चाहिए। तो दोस्तों समझ सकता हूँ आपको वीडियो पसंद आया होगा, और इस तरह के वीडियो मैं बनाता रहता हूँ, तो आप वीडियो चैनल के साथ बने रहे ताकि आपको भी समझ आए। बहुत से लड़के जो नए नए हैं उनको समझ में नहीं आती ड्राइंग पढ़ना किस तरह से पढ़ते हैं, तो मैंने आपको ये वीडियो बनाया है। तो इसी के साथ मैं एंड करता हूँ, धन्यवाद।